हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको 9.1 का सवाल नंबर सात बताने वाले हैं। छः नंबर, पाँच नंबर और बाकी सब सवाल जो है आपको हम पहले वीडियो में, दो वीडियो में बता चुके हैं। यदि आप लोगों ने हमारे पहले वीडियो को नहीं देखा है तो उन्हें जाकर ज़रूर देख लें। और आज हम सवाल नंबर सात की बात करेंगे तो ये भी बहुत आपका आसान सवाल है, समझना है बस आपको। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि भूमि के एक बिंदु से, ठीक है, भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊँचे भवन, भूमि है, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं फिगर बना के, ये आपका भूमि हो गया और यहाँ पे एक बिंदु से, ठीक है, एक बिंदु से 20 मीटर ऊँचे, यहाँ पे जो है आपका 20 मीटर ये आपका ऊँचा हो गया, ठीक है, ये आपका 20 मीटर ऊँचा ऊँचे भवन के शिखर, इसको हम भवन मान लेंगे, ठीक है, ये एक भवन है, भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार। अब कह रहा है क्या, इसके शिखर पर यहाँ पे एक संचार मीनार लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक संचार मीनार इस तरह से लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, संचार मीनार लगा, संचार मीनार लगी एक संचार मीनार के तल, संचार मीनार के तल, ठीक है, ये संचार मीनार हुआ, ये इसका तल हुआ संचार मीनार का। संचार मीनार के तल और शिखर, और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः एक यहाँ से एक यहाँ से, उन्नयन कोण क्रमशः 45 और 60 है। तो यहाँ से आपको क्या कह रहा है कि यहाँ से जो है आपका बन रहा है 45 डिग्री, ठीक है, आपको बता रहा है क्या कि यहाँ से जो है बन रहा है कितना, 60 डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से आपको बताया जा रहा है फिर सवाल में कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊँचे भवन के, भवन के शिखर, भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण, उन्नयन कोण मतलब कि नीचे, ठीक है, तो उन्नयन कोण क्रमशः 45 और 60 है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करें। तो यहाँ पर आपको भवन की ऊंचाई जो है दिया हुआ है, लेकिन ये मीनार की ऊंचाई कितना है हमारे पास ये हमको पता नहीं है, ठीक है, तो हमको ये चीज़ याद करना है, तो इसको हम एच मान लेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक मीनार की ऊंचाई हम एच मान लेंगे। और ये जो है यहाँ से आपको दिया हुआ है, तो हम नाम रख लेते हैं इसको ए बी सी, इसको हम डी रख लेते हैं, ठीक है। ए बी का आपको मान आपको दिया हुआ है और ए डी क्या करना है, निकालना है, जो कि आपका संचार मीनार है। तो आप फिगर समझ गए होंगे। अब हमको सवाल कैसे बनाना है उसे हम देखेंगे। तो इसमें थोड़ा सा लिखना पड़ता है, हमें दर्शाना पड़ता है जो फिगर में हम देख रहे हैं। तो दर्शाएँगे कैसे हम, तो यहाँ लिखेंगे माना कि, माना कि ए बी एक भवन है, ठीक है, ए बी एक क्या है, भवन है, जो बीस, जो बीस मीटर क्या है, बीस मीटर ऊंचा है, और लिखेंगे कि ए डी क्या है, एक संचार मीनार है, संचार मीनार मीनार है जिसकी ऊंचाई जिसकी ऊंचाई एच माना, ठीक है, इस तरह से हम लिखेंगे क्योंकि एच हम यहाँ पे माने हैं तो एच माना। फिर लिखेंगे मीनार, मीनार के तल, ये जो मीनार है, ठीक है, ये इसके तल और शिखर, इसके मीनार के तल और शिखर से बनाया गया बनाया गया उन्नयन कोण उन्नयन कोण क्रमशः 45 डिग्री और 60 डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ तक हम ये चीज़ देख रहे थे यहाँ पे, यहाँ पे फिगर में, तो इसको हम थोड़ा सा दर्शा लेते हैं, उसके बाद हम सवाल बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम पहला वाला को लेंगे, ठीक है, जैसे कि इसको त्रिभुज ए बी सी को हम लेंगे, उसके बाद हम त्रिभुज बी डी सी को लेंगे, ठीक है। एक बार त्रिभुज हम ए बी सी लेंगे और दूसरी बार त्रिभुज हम डी बी सी या फिर बी डी सी लेंगे। तो पहले हम लेंगे ए बी सी को, तो लिखेंगे समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी में। तो ए बी सी में हम क्या देख रहे हैं कि हम ये हमारा जो पी है, लंब जो है, तो ये हम हम इसे क्या कहते हैं, पी कहते हैं। तो पी दिया हुआ है और हम बी को निकाल लेंगे, ठीक है, बी निकाल लेंगे। तो पी और बी, पी भी किसमें आता है, तो टेन थीटा में आता है। तो लिखेंगे टेन थीटा बराबर ए बी बटे बी सी। इसका थीटा आपको क्या दिया हुआ है, तो यहाँ देखेंगे इसका थीटा जो है आपको 45 दिया हुआ है और ये जो 60 है ये बड़ा वाला का है, इसका भी, ठीक है। आप देख रहे हैं ये बाहर भी जा रहा है, तो ये 60 जो है इस बड़े वाले का हो गया। और ये जो देख रहे हैं जो सिर्फ इसमें है, इस वाले में, ठीक है, तो वो इस त्रिभुज का थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टेन पैंतालीस बराबर ए बी का मान कितना है बीस, और बी सी का मान तो आपको पता नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अब देखते हैं टेन पैंतालीस का मान कितना होता है आपके पास, तो वन होता है, और फिर बीस बटे बी सी, कोना कोनी हम गुना कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, बी सी बराबर बीस आ जाएगा आपका। इसे हम ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो अब हम आगे बात करेंगे त्रिभुज डी बी सी या फिर बी डी सी में, ठीक है, त्रिभुज बी डी सी में। तो यहाँ पे देख लेते हैं त्रिभुज अगेन, ठीक है, अगेन त्रिभुज बी डी सी में। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं, इसमें हम देख रहे हैं कि ये इसका थीटा क्या बन रहा है, इस बार साठ बन रहा है, और इसका जो लंब है, इसमें लंब क्या आएगा आपका, तो ये वाला भाग भी आएगा और ये वाला भाग भी आएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा, तो इसमें हम क्या देख रहे हैं त्रिभुज बी डी सी में कि इसका थीटा क्या बन रहा है, साठ बन रहा है, ठीक है। और इसका लंब क्या आएगा, ये जो लंब देख रहे हैं आप, इसमें लंब में आपका ये भी जुड़ जाएगा बीस मीटर और ये एच जो है ये भी जुड़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये पूछ रहा है आपको संचार मीनार, ठीक है। तो यहाँ पे बी डी सी का बात हो रहा है पूरे त्रिभुज का बड़ा वाला का, तो लंब जो है दोनों में, लंब जो है लंब में आपका ये दोनों आ जाएगा और फिर बी सी, ठीक है। तो उसी तरह से हम यहाँ पे ले लेंगे। तो क्या होगा यहाँ पे टेन थीटा बराबर टेन थीटा बराबर क्या होगा, बी डी बी या फिर बी डी बटे बी सी, बी डी बटे बी सी, क्योंकि इसमें भी हम क्या करेंगे बी सी निकालेंगे, ठीक है। बी सी निकालेंगे नहीं, इसके माध्यम से हम एच निकालेंगे। तो इसमें भी हमको पी बी चाहिए, तो पी बी किसमें आता है टेन में, तो टेन थीटा बराबर साठ, ठीक है, साठ आपको थीटा दिया हुआ है, टेन साठ, ठीक है, टेन साठ बराबर बी डी कितना हो जाएगा आपका, तो पूरे को हम जोड़ देंगे बीस और क्या था एच, ये आपका बड़ा त्रिभुज का हो गया, ठीक है, लंब। और बी सी तब को नहीं पता है तो बी सी लिख लेंगे। अब देखिए टेन साठ का मान क्या हो जाएगा आपके पास, तो हो जाएगा रूट थ्री बराबर बीस प्लस एच बटे बी सी। तो यहाँ पे कोना कोने हम गुना कर लेंगे, ठीक है, कोना कोने हम यहाँ पे गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा बी सी रूट थ्री बराबर बीस प्लस एच। तो यहाँ पे देखेंगे बी सी का जो मान जो है हम लोगों ने कुछ देर पहले निकाला था, तो इस बी सी को हम क्या करेंगे, जो बीस है उसको यहाँ पे हम बैठा देंगे, ठीक है। तो इस तरह से बीस और क्या हो जाएगा रूट थ्री हो जाएगा बराबर बीस प्लस एच। इसको हम इस तरफ लाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में आ जाएगा, तो बीस माइनस सॉरी बीस रूट थ्री माइनस बीस और यहाँ पे एच, तो एच बराबर क्या हो जाएगा बीस रूट थ्री माइनस बीस, ठीक है। इसमें आपको कॉमन भी आ रहा है, कॉमन क्या आ रहा है बीस बीस जो है कॉमन आ रहा है, तो कॉमन निकाल लेंगे हम, और अंदर में क्या बचेगा सिर्फ रूट थ्री और यहाँ पे वन। तो इतना आपका क्या था मीटर में, तो मीटर, तो इसका एच मीनार की ऊंचाई क्या निकल गया हमारे पास, तो रूट थ्री माइनस सॉरी बीस इंटू रूट थ्री माइनस गए होंगे। अगर नहीं समझे हैं तो फिर से इसे देख लीजिएगा, ठीक है, बहुत ही ईजी है, जिस तरह से मैंने लिखा है उसी तरह से आप भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम सवाल नंबर आठ को देख लेते हैं। अब हम सवाल नंबर आठ देखेंगे जो कि सेम सात नंबर के ऐसे ही आपका होगा, ठीक है। तो सवाल हम पढ़ना शुरू करते हैं। क्या कहा गया है कि एक पेडिस्टल, ठीक है, एक पेडेस्टल है, ठीक है, पेडेस्टल के शिखर पर एक इतना ऊंची मूर्ति लगी हुई है, ठीक है। यहाँ वही बात हो रहा है जो कि पहले सवाल में हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक पेडेस्टल है, ठीक है, इस तरह से एक पेडेस्टल है, और फिर क्या बोला गया है इसके शिखर पर, इसके शिखर शिखर पर जो है एक ऊंची मूर्ति लगाई गई है, ठीक है। यहाँ पे एक मूर्ति लगाया हुआ है जो कितना है, कितना ऊंची है, वन पॉइंट सिक्स मीटर।
तो ठीक है, ये आपका क्या है, एक ऊँची मूर्ति है जो कितना है, वन पॉइंट सिक्स मीटर है, ठीक है, इतना आपका मीटर है। तो क्या बोला गया, आगे पढ़ते हैं। भूमि के एक बिंदु से, ठीक है, भूमि के एक भूमि बना लेते हैं पहले हम, तो ये आपका भूमि हो गया। भूमि के एक बिंदु से, एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण, मूर्ति का शिखर कहाँ आएगा आपका, ये ये आपका क्या है, मूर्ति है। तो मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण क्या है, साठ है, ठीक है, उन्नयन कोण साठ है। और, और उसी बिंदु से पेडेस्टल के शिखर का उन्नयन कोण, पेडेस्टल का शिखर क्या है, पेडेस्टल का ये हुआ और इसका शिखर ये होगा, इसके शिखर का उन्नयन कोण कितना बताया जा रहा है, इसका उन्नयन कोण बताया जा रहा है कितना, पैंतालीस डिग्री, ठीक है, पैंतालीस डिग्री। तो पेडेस्टल की ऊंचाई ज्ञात करें। तो ये चीज़ आपको दिया हुआ है, ठीक है, आपको डिग्री बता दिया गया है, ज्ञात क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक, यानी कि पेडेस्टल की ऊंचाई। तो इसको अभी हम क्या मान लेंगे, यहाँ से यहाँ तक को एच मान लेंगे, ठीक है। तो देख रहे हैं क्या सवाल आपका सेम उसी तरह से है, इसका भी नाम ले लेते हैं क्या, ए बी सी और यहाँ पे डी। अब इसको हम जो हम लिखे हैं उसको हम क्या करेंगे, बस यहाँ पे दर्शा लेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे लिखेंगे माना कि, माना कि ए बी एक पेडेस्टल है जिसकी ऊंचाई, ठीक है, जिसकी ऊंचाई एच माना, और लिखेंगे ए डी एक, ए डी एक मूर्ति है जिसकी, जिसकी ऊंचाई कितना है, जिसकी ऊंचाई 1.6 मीटर है, ठीक है। अब हम लिखेंगे पेडिस्टल, पेडिस्टल का शिखर, शिखर और किसका, पेडिस्टल का शिखर और मूर्ति का, ठीक है, मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण क्रमशः कितना है, तो 45 डिग्री और 60 डिग्री बना रहा है, 60 डिग्री है, ठीक है। तो इस तरह से जो चीज़ हम यहाँ पे देखे हैं उसको हम यहाँ पे लिख लिए। अब उसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। इसमें भी हम क्या करेंगे, बी सी को निकालेंगे, ठीक है, बी सी को निकालेंगे। तो सबसे पहले हम किस त्रिभुज की बात करेंगे, तो छोटे वाला त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी। तो लिखेंगे हम समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है।
समकोण त्रिभुज ए बी सी में। आपको यहाँ पे देखिए एच हम यहाँ जो इसका जो लंबाई है यानी कि पी, उसको हम एच मान लिए हैं, यानी कि हमारे पास एच मान है इसका, और फिर बी सी हमको कुछ पता नहीं है, तो हमको पी और बी का बात हो रहा है, इसका बात हमको ज़रा सा भी नहीं किया जा रहा है, तो इसका हम बात नहीं करेंगे, इसका बात हो रहा है। तो पी बी किसमें आता है, टेन में, तो टेन थीटा बराबर पी कितना है, तो ए बी है, और बी क्या है, तो बी सी है। थीटा कितना दिया हुआ है इस त्रिभुज का देखेंगे, इसका दिया हुआ कितना पैंतालीस, और ये जो बड़ा वाला है किसका है, बड़ा त्रिभुज का है, तो बड़ा त्रिभुज का हमको नहीं लेना है, छोटा का लेना है। तो टेन पैंतालीस डिग्री बराबर ए बी को एच माने थे और बी सी बी सी ही रहेगा। टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, तो वन होता है, बराबर एच बटे बी सी, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं, कोना कोने गुना कर लेंगे तो बी सी बराबर कितना आ जाएगा, एच आ जाएगा, ठीक है, इसे हम ध्यान में रखेंगे। अब हम अगेन त्रिभुज का बात करेंगे, अगेन त्रिभुज क्या लिखेंगे, डी बी सी में। अगेन त्रिभुज क्या आ जाएगा आपका, डी बी सी। इसमें जो आपका लंब होगा ये यहाँ से यहाँ तक का होगा, यानी कि इतना प्लस एच करेंगे, ठीक है, दोनों आ जाएगा आपका, क्योंकि लंब में आपका ये दोनों है तो दोनों आ जाएगा, और बी सी आपका बी सी ही है, कुछ नहीं है उसका मान, तो ले लेते हैं इसे भी। तो यहाँ लिखेंगे हम इस तरह से कि अगेन अगेन त्रिभुज बी डी सी में, इसमें भी क्या होगा, पी बी का बात हो रहा है, ठीक है, पी बी का बात हो रहा है, ये चीज़ का, ये चीज़ का और ये चीज़ का, तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, नाम क्या है इसका, तो पी इसका क्या है बी डी और बी क्या है बी सी, तो यानी कि टेन थीटा पी क्या हो जाएगा तब इसका बी डी, ठीक है, ये पूरे क्या हो जाएगा, ये पूरे आ जाएगा बी डी में आपका लंब में, यहाँ से यहाँ तक, तो बी डी और यहाँ पे बटे में क्या होगा बी सी, ठीक है, पी और बी हो गया आपका। तो यहाँ पे देखेंगे थीटा कितना दिया बताया गया है इसका, तो थीटा आपको बताया गया है यहाँ पे देखिए साठ है, ठीक है, बड़ा वाला का साठ है, तो टेन साठ बराबर बी डी, बी डी जो है आपका क्या है वन पॉइंट छः प्लस एच, ये दोनों क्या हो जाएगा जुड़ जाएगा, क्योंकि बी डी क्या है पूरा मांग रहा है आपको, तो पूरे को हम क्या करेंगे प्लस कर लेंगे दोनों को, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे प्लस कर लेंगे, one point six plus H और बटे क्या है आपका बी सी, ठीक है, बटे क्या है बी सी, तो बी सी ले लेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे टेन साठ का मान कितना होता है आपका, तो टेन साठ का जो मान होता है आपका तो वो होता है रूट थ्री बराबर one point six plus H बटे बी सी, ठीक है। तो यहाँ पे हम बी सी में क्या करेंगे, यहाँ पे बी सी का मान रख लेंगे, जो हम हमारा जो एच आया था उसको हम यहाँ पे रख लेंगे, तो क्या आ जाएगा आपका रूट थ्री बराबर one point six plus H बटे एच। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कोना कोने गुना कर लेंगे तो आपका आ जाएगा रूट थ्री एच बराबर one point six plus H. अब इसमें हम क्या करेंगे, एच को इस तरफ़ लाएँगे जो कि प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है। अब बराबर वन पॉइंट सिक्स। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें कॉमन आपका क्या आ रहा है, एच एच, दोनों में एच है, तो एच हम क्या करेंगे यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। एच यहाँ पे बचेगा रूट थ्री और यहाँ पे वन बराबर वन पॉइंट सिक्स। तो हमको एच निकालना है, ठीक है, हमको क्या निकालना है, एच। फिगर में देखेंगे हमको ये ज्ञात करना है, एच निकालना है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एच को यहाँ पे रहने देंगे क्योंकि हमको एच निकालना है, और वन पॉइंट सिक्स और इसको जो गुना में है ये चीज़, इसको इधर लाएँगे तो क्या होगा, बटे में आ जाएगा, तो बटे में आ गया, ठीक है। इसका हम हर परिमेयकरण कर लेंगे, इस तरह से होता है आपका हर परिमेयकरण। चिन्ह क्या होता है, चेंज हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। अब हम गुना कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, वन पॉइंट सिक्स गुना रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। तो डायरेक्ट टाइम क्या कर लिए, गुना कर लिए इस तरह से। और यहाँ पे देखिए रूट थ्री रूट थ्री, तो रूट थ्री का वर्ग माइनस प्लस माइनस एक एक यानी एक का वर्ग। अब और आगे हम देख लेते हैं तो वन पॉइंट सिक्स, फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे रूट थ्री प्लस वन और बटे रूट थ्री का स्क्वायर कीजिएगा तो तीन हो जाएगा आपका, और एक का स्क्वायर एक ही होता है। यहाँ पे देख लेते हैं वन पॉइंट इतना रूट थ्री प्लस वन, ठीक है, और बटे तीन में एक जाएगा तो कितना बचेगा आपके पास, तो दो बचेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए आपका दो से जो है ये चीज़ कट रहा है कितना बार में, तो जीरो पॉइंट आठ बार में। तो यहाँ कितना आ गया आपका एच बराबर, ठीक है, तो एच बराबर कितना आ गया आपको यहाँ पे देखिए एच बराबर जीरो पॉइंट आठ और रूट थ्री प्लस वन, आपका ये क्या है मीटर में है, तो मीटर आंसर, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, पेडेस्टल जो है पेडेस्टल की ऊंचाई हमने यहाँ पे ज्ञात कर लिया, ठीक है, ये आपको ज्ञात हो गया। तो इस तरह से सवाल बहुत ही आसान था। यदि आपको समझ में नहीं आया हो तो आप फिर से हमारे वीडियो को रिवाइज करके देख सकते हैं, आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा। कहीं भी दिक्कत हो आप आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम अगले सवाल को लेके आएँगे जो कि बहुत ही आसान और सरल तरीके से बताया जाएगा। तो ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलते हैं अगले सवाल के साथ। Thank you.